तो दोस्तों कैसे हो आप? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक हो। MOTERVERSE में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे LANDROVER DEFENDER 130 के बारे में। DEFENDER 130 को अगर हम DEFENDER 90 और 110 से कंपेयर करें तो जो DEFENDER 90 की लेंथ है वो है 3022 mm और व्हील बेस है 2587। DEFENDER 110 की बात करें तो इसकी जो लेंथ है वो है five thousand, 5089 और व्हील बेस है 3022। इसी के साथ DEFENDER 130 की बात करें तो इसकी जो लेंथ है वो है 5388, जो कि ज़्यादा है 340 एम एम 110 से। और अगर वहीं व्हील बेस की बात करें तो वो सेम है थ्री सौ, 3022। जो इसकी जो लेंथ इंक्रीज़ हुई है ना वो पीछे से ही इंक्रीज़ हुई है और इसी के साथ ना ये अब तक की सबसे बड़ी DEFENDER बन गई है। इसमें आपको 8 सीटिंग ऑप्शंस मिल जाते हैं। इसमें आप 8 लोगों को आराम से बिठा सकते हो, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इतनी लेंथ के साथ ये स्लाइटली बड़ी है BMW X7 और Mercedes Benz G class से। इतनी लेंथ के साथ इसके बूट स्पेस की बात करें सेकंड रो को फोल्ड करने के बाद तो वो आपको मिल जाता है 2516 लीटर्स का, जो कि 953 लीटर्स ज़्यादा है स्टैंडर्ड 110 DEFENDER से। नेक्स्ट DEFENDER 130 के फीचर्स की और वेरिएंट्स इंटीरियर की बात करें तो इसमें आपको रेंज टॉपिंग V8 version मिल जाता है। इसमें आपको 11.4 इंचेस की कर्व टच स्क्रीन मिल जाती है, जो कि next generation of PV Pro software के साथ आती है। इसमें आपको न्यू ट्रिम ऑप्शंस मिल जाते हैं इंटीरियर में, इंक्लूडिंग क्रोम एयर वेंट्स और, uh, सीट स्विचेस मिल जाते हैं, ओक बैनर मिल जाते हैं, टैन लेदर की सीट्स मिल जाती है। इसमें आपको 5 ट्रिम ऑप्शंस मिल जाते हैं, S C, H S C, X dynamic और X and limited run first edition interior में। सनरूफ की बात करें तो इसमें आपको ऊपर काफ़ी ज़्यादा बड़ा ग्लास मिल जाता है, जो कि 8 रो तक पीछे तक जाता है। इसमें आपको पैनोरामिक सनरूफ आगे की तरफ मिल जाता है और जो 8 सीट के ऊपर, अ, सनरूफ है ना वो आपको फिक्स ग्लास मिल जाता है, उसे आप मूव नहीं कर सकते। DEFENDER 130 के पावर ट्रेन ऑप्शंस की बात करें तो इसमें आपको 3 माइल्ड हाइब्रिड पावर ट्रेन ऑप्शंस मिलेंगे, जो कि फैमिलियर है DEFENDER के शॉर्टर वेरिएंट्स की जो है 90 और 110। इसमें आपको ईच पेड मिलेगा 8 speed Z F automatic gear box के साथ। पहले बात करें पेट्रोल की तो इसमें आपको P three petrol straight six open lineup मिलेगा, जिसमें आपको 300 की हॉर्स पावर मिल जाएगी और 470 एन एम का टॉर्क मिल जाएगा। और वहीं पी फोर हंड्रेड में आपको 100 की हॉर्स पावर मिल जाएगी और 80 एन एम का टॉर्क मिल जाएगा। और 0 टू 100 ये गाड़ी सिर्फ कवर कर लेगी 8 सेकेंड टू 6.6 सेकेंड्स में। डीजल ऑप्शन की बात करें तो इसमें आपको 300 की हॉर्स पावर मिल जाएगी, 650 एन एम का टॉर्क मिल जाएगा, जिसे कि ये बोलते हैं डी थ्री स्ट्रेट सिक्स, जो कि कवर कर लेगा zero to hundred, uh, under seven point five second. ये कोई फिक्स, uh, नहीं हुआ है कि पावर ट्रेन ऑप्शंस आपको यही मिलेंगे, पर जो 90 और 110 DEFENDER आती है ना उनमें आपको दोनों में ही प्लग इन हाइब्रिड मिल जाती है और परफॉर्मेंस ओरिएंटेड वी एट का ऑप्शन मिल जाता है।
बात करें इसके एक्सटीरियर में कॉस्मेटिक चेंजेस की तो वो सबसे पहले आपको इसके ग्रिल में देखने को मिल जाता है, जो कि अब सीट एंड सिल्वर फिनिश में मिल जाती है और नीचे का बम्पर भी आपको पूरा सिल्वर मिल जाता है। साइड की क्लैडिंग आपको पहले ब्लैक में मिल जाती थी, जो कि अब आपको सिल्वर में मिल रही है, जो कि गाड़ी के जो लुक्स है ना उसके साथ अच्छे से जाती है और काफ़ी अच्छी फिनिश गाड़ी को प्रोवाइड करती है। मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा कि जो ब्लैक था ना वो मुझे गाड़ी के लुक्स के साथ जाता हुआ अच्छा लगता नहीं था और मतलब अजीब सा लगता था, मुझे ज़्यादा कुछ पसंद नहीं था। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है जो कि सिल्वर फिनिश आ रही है गाड़ी में, मैच करती है वो गाड़ी के कलर के साथ। डिफेंडर 130 के साथ लैंड रोवर ने ना ज़्यादा से ज़्यादा इसकी लग्जरी पे फोकस किया और लग्जरी को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया। तो इसमें आपको नेक्स्ट लेवल लग्जरी मिल जाती है और ऑफ रोडिंग तो डिफेंडर में आपको जो मिलती है वो तो आप सबको पहले से ही पता होगा। डिफे इसमें आपको ऑफ रोडिंग में तो कहीं भी कैसा भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा। बात करें इसके प्राइसेस की और क्या ये इंडियन मार्केट में आएगी या नहीं आएगी, तो जो रिसेंट टाइम्स में Range Rover all new Range Rover launch हुई थी और रेंज रोवर स्पोर्ट्स लॉन्च हुई थी ना, तो उनके इंडियन मार्केट के लिए प्राइसेस भी रिवील किए गए थे। तो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेड है कि ये भी इंडियन मार्केट में लॉन्च होगी और इसका जो प्राइसेस है वो यूके में जो है ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज़ किया गया है LANDROVER DEFENDER 130 से। तो इंडिया में भी ये लगभग आपको 1.3 करोड़ तक मिल जाएगी, जो कि मुझे थोड़ा ज़्यादा लग रहा है क्योंकि इसमें आपको खाली लेंथ है वही ज़्यादा मिल रही है और सिटिंग पर्सन की जो कैपेसिटी है वो ज़्यादा हो रही है। गाड़ी की जो डिलीवरी है वो इस साल के लास्ट तक शुरू हो सकती है। तो यार बस आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, MOTERVERSE फैमिली का पार्ट बने और हमारी 1000 सब्सक्राइबर तक पहुंचने में मदद करें। आपकी सपोर्ट की हमें काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।